नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल क्रैक्ड कॉंपेशन में आज के इस वीडियो लेक्चर में हम SSB Head Constable Ministerial के एक्जाम के लिए सामान ग्यान का एक महत्पूर्ण प्रैक्टिस सेट आपके साथ डिसकस करेंगे दोस्तों SSB Head Constable की एक्जाम डेट रिली जो जुगी है आपका एक्जाम 3 जनवरी 2021 को कंड़क्ट किया जाएगा सभी क्वेश्चिन्स आपको हिंदी और इंग्लिस दोनु लेंग्वेश्म अपियर होंगे और इनकी PDF के लिए आप हमारे टेलिग्राम ग्रूप को जोईन कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है दोस्तों इस वीडियो में Static GK के साथ साथ करन्ट अपेस भी प्रोवेट कराई जाएगी इसलिए वीडियो मन तक बने रहिए शुरू करते हैं आज का पहला प्रसन तो आज का पहला प्रसन है पूर्ण स्वराज जी वाज डिमांडेट इन विच कॉंग्रेस सैसन तो कॉंग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज जी की मांग की गई थी तो इसका अंसर है लाहर सैसन या फिर लाहर अधिवेशन जो की 19 दिसंबर 1929 को आयजित किया गया था ठीक है लाहर अधिवेशन कब हुआ था 19 दिसंबर 1929 को और इसी अधिवेशन में पूर्ण सुराज जी की मांग की गई थी और इस अधिवेशन के अधिक्सता की थी पंडित जवालाल नहरू ने अगला प्रस्न है Who of the following is considered as the father of green revolution in world तो विश्व में हरित करांती का जनक किसे कहा जाता है तो इसका अंसर है Dr. Norman Borlog तो दूस्तो पूरे वर्ल्ड में Dr. Norman Borlog को हरित करांती का जनक कहा जाता है यह एक American agronomist क्रिशी वैग्यानिक थे बात आती है भारत की तो भारत के context में father of green revolution किसे कहा जाता है Dr. M.S. Swaminathan को ठीक है भारत में हरित करांती का जनक कहा जाता है Dr. M.S. Swaminathan को और पूरे वर्ल्ड में हरित करांती का जनक कहा जाता है Dr. Norman Borlog को इध्यान रखिए अगला question है When was the civil disobedience moment started by Mahatma Gandhi? तो Mahatma Gandhi द्वारा सविनाई अवग्या आंदोलन कब सुरू किया गया था? तो 12 March 1930 को option number 6 का right answer है 12 March 1930 को Mahatma Gandhi जी द्वारा सविनाई अवग्या आंदोलन सुरू किया गया था नमक कानून को तोड़ कर और इसे दांडी मार्च भी कहा जाता है option number 6 का right answer है March 1930 Who was the author of Humayun Nama? तो Humayun Nama के लेकक कौन थे? तो मुगल बास्सा Humayun की जो बायोग्राफी थी उसे Humayun Nama कहा जाता है और Humayun Nama की लेकक थी गुलबदन बेगम option number 20 का right answer है गुलबदन बेगम कौन थी? तो जो मुगल वंस के सस्ताफक थे बाबर बाबर की बेटी थी गुलबदन बेगम और Humayun की बहन थी तो इसने ही लिखा था Humayun Nama option number 20 का right answer है अगला है तो दोस्तो बाबर दोली सत्यागरह जो है वह जून 1928 में हुआ था Britishers के खिलाब तो बाबर दोली कहां पर स्तित है? बार दोली जो है वह गुजरात में स्तित है option number 30 का right answer है बार दोली कहां स्तित है? गुजरात में स्तित है और यह civil disobedience moment की एक starting थी ठीक है यही से civil disobedience moment जो है वो start हुआ था किस ने इसका नेतरुत गिया था? महात्मा गादी ने ठीक? next why the earth is having its own atmosphere? प्रिथिवी का अपना वायुमेंडल किसके कारण होता है? तो इसका आंसर है दोस्तों due to gravity गुरुत्वा करशन के कारण जो है प्रिथिवी का अपना वायुमेंडल होता है option number C इसका राइट आंसर है गुरुत्वा करशन next है the हडपन civilization was discovered in which year? तो हडपा सब्वेता या फिर हडपा संस्कृत की खोच किस वर्स हुई थी? तो इसका आंसर है 1921 में हडप्या सब्वेता की कोच कब हुई थी दोस्तो 1921 में हुई थी सर जॉन मारसल, राय बहदूर, दयाराम साहनी और माधव स्वरुप बत्स द्वारा इसकी कोच की गई थी तो इनका नाम आप याद रखेगा अगला है the kuka moment started in the mid 19th century 19 सदी के मध्य में कुका आंदुलन जो है, वो कहा शुरू हुआ था दोस्तों, कुका आंदुलन क्या था यह एक सिख religious moment था ठीक है इसको की नामधारी moment भी कहा जाता है ठीक, सिखों का एक धार्मिक आंदुलन था और यह Western Punjab में हुआ था ठीक है न, 1840 आसपास वेस्टन पंजाब में इसको किया गया था तो option number A, इसका right answer है इस प्रकार के question भी exam में पूछे जाते हैं, ठीक है अगला है Who is the present chairman of UPSC संग लोग सेवा आयोग के वरतमान अज्यक्स कौन है तो इसका आंसर है प्रदीप कुमार जोसी या फिर PK जोसी UPSC के present chairman है दोस्तो UPSC के जो chairman है उनका tenure होता है 6 साल या फिर उनकी age होती है 65 years जो भी पहले हो जाए तब ही retire हो जाते हैं और जो UPSC है वो संभिदान के article 315 के नुसार इसकी स्तापना किये गी थी article 315 के नुसार और जो member का appointment होता है जो इसके office के member के appointment होते है वो होता है article 316 के तहत ये भी ध्यान रिखिएगा ठीक है ऐसे question आपके exam में पूछे जा सकते हैं next overdraft saving the Indian saver book written by तो overdraft नाम की पुस्तक किस ने लिखी थी यह काफी चर्चित पुस्तक है 2020 की आपके exam में पूछी जा सकती है तो overdraft saving the Indian saver जो book लिखी है वो लिखी है डॉक्टर उर्जित आर पतेल ने अब उर्जित पतेल का नाम आपने जरू सुना होगा यह RBI के 24th governor थे ठीक है इन्होंने इस्तिपा दे दिया था अभी कौन कौन है governor 25th governor है RBI के सक्तिकांत ठीक है इनका नाम भी याद रखेंगे और दोस्तो एक और चर्चित पुस्ता का third pillar third pillar तो third pillar नाम की book ने लिखी RBI के पूर्व गौर्णर रगुराम राजन के द्वारा इतनी बात आप यहां से याद रखेंगे बढ़ते हैं अगले प्रस्न की और अगला प्रस्न है who amongst the following also had the rename देव नामा पियदासी तो किस का नाम देव नामा पियदासी भी था या उपनाम कह सकते हैं दोस्तो जो यह देव नामा पियदासी है ना यह पाली लेंग्वेज में लिखा गिया है मौरियन किंग असोक का नाम था देव नामा पियदासी इसका अर्थ होता है गुड लुकिंग यानि कि अच्छा दिखने वाला हला कि यह पाली बासा मा है इसका जो नॉर्मल होती है टांसलेशन वो होता है गुड लुकिंग चार्मिंग ठीक है तो मौरियन किंग असोक का उपनाम देव नामा पियदासी भी था असोक ने 273 BCE से 232 BCE तक कलिंग पर सासन किया फिर बाद में इसने बौद रिलिजन अपना लिया था अगला कुश्यन है गंगा सागर मेला फेर इस हैल्ड इन विच स्टेट बहुत इंपोर्टेंट कुश्यन है गंगा सागर मेला जो है वह किस राज्जी में ऐज़ित किया जाता है तो इसका आंसर है वेस्ट बेंगोल में गंगा सागर मेला जो है कुम्ब के बाद दूसरा सबसे बड़ा रिलिजियस फेर है इंडिया के अंदर और यह प्रतियक वर्स मकर संक्रांती यानि कि मकर संक्रांती की समय में सागर द्वीब पर वेस्ट बंगाल के सागर द्वीब पर आयजुद किया जाता है ठीक है ये भी ध्यान रिखिएगा तो option number C इस का right answer है वेस्ट बंगाल की चीप मिनिस्टर है ममता बनर जी और यहां के जो गवर्नर है वह है जगदीब धनगर और यहां की कैपिटल है कोलकाता अगला क्वेश्चिन है तो निमलिकित नदियों मैं से किस नदी का उद्गमस्तल भारतिय छेत्र से नहीं है तो घागरा जो रिवर है दोस्तो इसका उद्गमस्तल इंडिया से नहीं है या तिबद के वेस्टन स्लोप से निकलती है तो option number D घागरा रिवर इसका right answer हो जाएगा ठीक है Next है National Technology Day celebrated across India on which date to memorize the anniversary of सक्ती the POKRAN nuclear test तो POKRAN में जो हमने nuclear test किया था परमाणो प्रिक्षण किया था उसका नाम था सक्ती उस परिक्षण का नाम किया था सक्ती तो उसकी सालगीरों को याद रखने के लिए हम National Technology Day कब मनाते हैं प्रतियक वर्स 11 माई को question थोड़ा घुमा फिराकी पूछा गया है simple सी बात है कि राश्ट्रिय प्रोध्यों कि दिवस या फिर National Technology Day हम कब मनाते हैं 11 माई को इस दिन हमने क्या किया था राजस्तान के पोखरण में हमने nuclear test किया था ठीक है option number 6 का right answer है 11 माई next question है electron affinity of noble gases तो जो उत्रिस्ट gas होते हैं जो की group 18 मा आते हैं जैसकी helium, neon helium, neon, argon, krypton, xenon, radon ठीक है न तो इनकी electron affinity कितनी होती है तो जो noble gases होती है दूस्तों उनकी electron affinity सुननी होती है 0 होती है क्यों? क्योंकि इन में जो है perfect 8 electron का set होता है इनकी valency पूरी होती है इसलिए इनको अतिरिक्त electron क्या हो सकता नहीं पढ़ती है इसलिए इनकी electron affinity जो है 0 होती है option number A इसका right answer है अगला है unicellular non-pathogenic parasite found in the human intestine तो मानव की आत में पाया जाने वाला एक कोसिकी यह गयर रोग जनग यानि कि जो disease cause नहीं करता है non-pathogenic है परजीवी कौन सा होता है तो मानव की आत में पाया जाने वाला परजीवी ता है दुस्तो ascaratia coli जिसको हम sword promo बोलते हैं E coli यह human के लिए beneficial bacteria होता है परजीवी होता है और कोई भी नुकसान नहीं करता है ठीक है option number A का right answer है E coli अगला है the sea route to India was discovered by तो भारत के लिए समुदरी मार्ग की खोच किसके द्वारा की गई थी तो इसका answer है पुर्तगालियों के द्वारा ठीक है पुर्तगालियों ने भारत के लिए समुदरी मार्ग की खोच की थी 1495 से 1499 की वीच वास्को डी गामा जो कि एक पुर्तगाली था वह समुदरी के रास्ते भारत आये था ठीक है जो कि Cape of Good Hope से आये था तो इसका answer क्या हो जाएगा option number D पुर्तगीज ने की थी भारत के लिए समुदरी मार्ग की खोच ठीक अगला question है दोस्तो Who has authored the famous book गीता रहष्य तो गीता रहष्य नाम की परसिद्ध पुस्तक के लेखक कौन थे तो इसका answer है बाल गंगाधर तिलक ठीक है बाल गंगाधर तिलक जो थे वह गीता रहष्य नाम के पुस्तक के लेखक थे बाल गंगाधर तिलक को आप सभी जानते हैं सुराज हमारा जन्मसिद्ध दिकार है और हम इसे लेकर रहेंगे यह नाराभी बाल गंगाते तिलक के द्वारा दिया गया था तो option number C इसका right answer है अगला प्रसन है Where is the eastern command of Indian Navy? तो भारतिय नौसेना की eastern command का headquarter कहा है जो पूर्वी command है दोस्तों आपको पता है कि भारतिय नेवी के तीन command है eastern command, western command और southern command तो eastern command की तो जो है वो है headquarter है वो है विसाका पत्नम में और जो western command है पस्चिमी command है उसकी है मुंबई में और जो southern command है उसका है कोचीन में कहा है कोचीन में तो ध्यान रखिएगा present में हमारे जो chief of naval staff है वो है Admiral Karambir Singh कौन है? Admiral Karambir Singh और जो हमारा navy है उसका जो tagline है धेवाक के है वो है sang no varonaha ठीक? अगला है salal project in which river तो salal project इसलिए important है क्योंकि यह JNK का project है और यह चेनाब river पर present है कौन से river पर है? चेनाब river पर present है और 690 megawatt की एक जलविद्यूत परियोजना है और re-side stick में है JNK के रे-side stick में है JNK के present में लेटनेंट कौन बने है वो है Manos Sinha Ladakh के लेटनेंट कौन बने है वो है Radha Krishna Mathur RK Mathur और जो दोस्तों पहले जो JNK के LG थे Greece, Murmu उनको आप Comptroller of Auditor General of India बना दिया है CAG बना दिया गया है वो 14th number के CAG है तो अगर आपसे एक्जाम में पुछा रहा है कि 14th number के CAG कौन बने है तो आप बताएंगे GC Murmu और वहां के JNK कस्मीर UT के उपराजिवाल कौन है Manoj Sinha इतनी बात याद रखेंगे तो दोस्तों ये थे कुछ प्रस्न अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज सेयर कर दीजिए अधिक से अधिक सेयर कर दीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और इसी प्रकार की वीडियो के लिए चैनल पे बने रहिए थैंक्यू जैहिन जै भारत God bless you all